एक और किसान अपनी उपज सस्ते दामों में बेचने को मजबूर है, वहीं दूसरी ओर किसान को समर्थन मूल्य दिलाने के लिए सरकार ने सरकारी स्तर पर उपज की खरीद शुरू की है, लेकिन टोंक के पीपलू में भारी अनियमितताओं के चलते किसानों को राहत नहीं मिल रही है। दरअसल यहां समर्थन मूल्य के कांटों पर छीजत के बहाने किसानों को ठगा जा रहा है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक सोहेला और झिराना में संचालित सरकारी खरीद केंद्रों पर कांटा छीजत के बहाने प्रति क्विंटल 400 ग्राम अतिरिक्त माल की तुलाई कराई जा रही है, जिससे किसानों को प्रति क्विंटल सरसों की तुलाई पर सत्रह रुपए और चना की तुलाई पर प्रति क्विंटल उन्नीस रुपए का घाटा हो रहा है। वहीं कई किसानों ने तुलाई केंद्र के तोल में गड़बड़ी होने का भी आरोप लगाया है।